यूट्व चैनल को और हमारे नए वीडियो देखने के लिए प्रेस करें बेल आइकन हेलो फ्रेंड मैं हूँ सुरच और आप देखरें हैं टेकनिकल सुल्ट मिस्ट्री आजके इस वीडियो में जीनेट के तरब से एक और एक नए अपडेट लेकर आया हूँ जिससे जानकर आपको बहुत ही जादा खुशी मिल जाएगे जी हाँ एक Gnet के तरफ से एक बहुत बड़ी खुशकबरी आई है कि एक IMPs restarting होगा जी हाँ कब होगा मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा और प्रमो पॉइंट कब अपडेट होगा ये भी मैं आपको इस व बता दो कि अगर मेरा चलेज अब तो सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब कर लेजिए क्यों कि हम अपने चलेंज में इसी तरह से वीडियो डालते रहते हैं जो कि ऑनलाइन और जीनिंग से सभी के सभी अपडेट में देटा रहता हूं जैसे आपको बहुत बहुत ही है इस चलेंज के मदद से तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं तो जैसा कि देश सकते हैं कि पोर्मो पॉइंट अपडेट ही नहीं हो रहा है जी हां लास्ट अपडेट 27 तारिक को हुई थी 27 मार्ज और आज एक अप्रेल हो गई है और अभी तक अपडेट नहीं है नहीं हुई है तो यह अपडेट होगी कल जी हां दो अप्रेल को यह अपडेट हो जाएगी पोर्मो पॉइंट जी हां इसलिए आपको ज्यादा टेंसल नेंदरकार नहीं है पोर्मो पॉइंट कब दो अप्रेल तक अपडेट हो जाएगी और रहिस्वाल आएंप्यस तो आएमपेस री स्टार्ट होगी 2 अप्रेल 12 बजे जी हाँ पीम 12 बजे आपको आएमपेस स्टार्ट हो जाएगे आप फिर से आएमपेस कर पाएंगे और इसका लिमिटेड है स्रिफ 2000 रुपे आप एक दिन में स्रिफ 2000 ही कर पाएंगे और उसके 15 दिन बाद इसकी विलिट्टी बढ़ जाएगी आप उसके बाद से आप 25,000 कर सकते हैं बरना ऐसा सुनने में आ रहा है कि इसकी एलेक्शन बाद इसकी जो लिमिटेड है 25,000 दो जार से बढ़कर 25,000 तो यह एलेक्शन बाद भी हो सकती है इसका पूरा प्रसेस पता नहीं चल रहा है लेकिन इसका यह पता है कि MPS आप 2 अप्रेल से कर पाएंगे 12 बजे के बाद से 4 बजे तक जी हां तो आपको ज्यादा टेंसल लेने कि दरकार नहीं है आप आराम से MPS को MPS ट्रांजेक्शन कर जिए बेंगे में उसके बाद जो भी जीनेट के तरफ से अपडेट होगी मैं आपको संसंग देता होगा आज के वीडियो में सिर्फ इतना है इस वीडियो को सेर सेर जरूर करें इसकी इस वीडियो से मदस्ते और भी लोगों को हेल्प हो सके और इस वीडियो का लाइक जरूर करें